नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 12 जनवरी, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar सरकार के कृषि विभाग में बहाली, इस दिन से दे आवेदन। सीएम नीतीश ने Bihar डायरी एवं कैलेंडर 2024 का किया लोकार्पण। Vande Bharat Sleeper Train को लेकर Railway Minister Ashwini Vaishnav ने दी जानकारी। संजय दत्त ने गया में पिता सुनील दत्त और मां नरगिस का किया पिंडदान। स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में Bihar की राजधानी ने पाया ये स्थान। अब चले बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Central Bank of India में सफाई कर्मचारी और सब स्टाफ के लिए 16 जनवरी तक करे आवेदन। Central Bank of India की ओर से सफाई कर्मचारी और सब स्टाफ के चार सौ चौरासी रिक्त पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए अब तक आवेदन करना चाहते हैं उनके लिए अच्छी खबर है। बता दें कि आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि को बढ़ा दिया गया है। ऐसे में अब उम्मीदवार 16 जनवरी 2024 तक ऑनलाइन तरीके से सीबीआई बैंक की official website Central Bank of India dot C O dot in पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवारों ने मैट्रिक 10वीं की परीक्षा उत्तीर्ण की हो और साथ ही अभ्यर्थी को लोकल लैंग्वेज का ज्ञान होना चाहिए। इसके साथ ही अभ्यर्थी की न्यूनतम आयु 18 वर्ष एवं अधिकतम आयु 26 वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। मुख्यमंत्री गन्ना विकास योजना अंतर्गत गन्ना के 10 प्रभेदों पर मिल रहा अनुदान। Bihar सरकार के गन्ना उद्योग के द्वारा आईपीआरडी Bihar के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि मुख्यमंत्री गन्ना विकास योजना अंतर्गत गन्ना के 10 प्रभेदों के प्रमाणित बीज, कीटनाशक और कार्बनिक खाद पर Bihar सरकार की ओर से अनुदान उपलब्ध करवाया जा रहा है। बता दें कि इस योजना के तहत सामान्य वर्ग को दो सौ दस रुपए प्रति क्विंटल और अनुसूचित जाति जनजाति को दो सौ चालीस रुपए प्रति क्विंटल पर अनुदान उपलब्ध करवाया जाता है। बता दें कीटनाशक फफूंदी नाशक दवा के छिड़काव हेतु उसके क्रय मूल्य का 50% अधिकतम दो हजार पाँच सौ रुपए प्रति हेक्टेयर की दर से अनुदान उपलब्ध करवाया जाता है। वहीं कार्बनिक खाद के क्रय पर मूल्य का 50% अधिकतम एक सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल यानी तीन हजार सात सौ पचास रुपए प्रति हेक्टेयर के दर से गन्ना उत्पादक किसानों को अनुदान प्राप्त होता है। ऐसे में अगर आप भी इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो अनुदान प्राप्ति के लिए आवेदन पत्र संबंधित सहायक निदेशक ईख विकास कार्यालय चीनी मिल से प्राप्त करें तथा विधिवत डिटेल्स भरकर चीनी मिल में जमा कर प्राप्त रसीद अवश्य ले। बता दें कि इस योजना का लाभ पहले आओ पहले पाओ के आधार पर दिया जाएगा, जिसमें सीमांत लघु छोटे कृषकों को प्राथमिकता दी जाएगी। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Sharad Vivek Sagar के बारे में। Sharad Vivek Sagar एक भारतीय सामाजिक उद्यमी और डेक्सटेरिटी ग्लोबल के संस्थापक और सीईओ हैं। उन्हें एक सामाजिक उद्यमी के रूप में 2016 फोर्ब्स अंडर 30 सूची में सूचीबद्ध किया गया है। सागर प्रसिद्ध टेलीविजन शो कौन बनेगा करोड़पति के विशेषज्ञ भी हैं। सागर ने टफ्ट्स विश्वविद्यालय मेडफोर्ड मैसाचुसेट्स से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में डिग्री के साथ स्नातक की उपाधि प्राप्त की। टफ्ट्स विश्वविद्यालय में वह टफ्ट्स की सौ डॉलर उद्यमिता चुनौती जीतने वाले पहले नवांगतुक थे। अगले वर्ष वह पॉल और एलिजाबेथ मोंटले पुरस्कार के विजेता थे। मई 2016 में शरद ने टफ्ट्स विश्वविद्यालय में स्नातक भाषण दिया। वह 2016 Samuel Huntington public service award के विजेताओं में से एक थे। उन्होंने 2008 में 16 साल की उम्र में डेक्सटेरिटी ग्लोबल की स्थापना की। सागर ने ओस्लो में टेलीनॉर यूथ फोरम 2016 में भाग लिया। वह क्वीन यंग लीडर्स अवार्ड्स के उपविजेता स्थान पर थे। 2018 में तिरपन राष्ट्रमंडल देशों का प्रतिनिधित्व करने वाले 240 प्रभावशाली परिवर्तन निर्माताओं को सम्मानित किया गया। उन्हें राष्ट्रपति बराक ओबामा ने व्हाइट हाउस में आमंत्रित किया था। स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में Bihar की राजधानी ने पाया ये स्थान। स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में देश के 4,477 शहरों में Bihar की राजधानी patna के द्वारा दो स्थान हासिल किया गया है। वहीं इस लिस्ट में सबसे स्वच्छ शहर इंदौर और सूरत को चुना गया है। ऐसे में इन विजेताओं को भारत मंडपम में समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा पुरस्कार देकर सम्मानित भी किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इंदौर सातवीं बार स्वच्छ शहरों की सूची में प्रथम स्थान पर आया है। इतना ही नहीं, गुजरात का सूरत भी साथ में संयुक्त रूप से पहले स्थान पर आया है। एक लाख से कम आबादी वाले शहरी केंद्रों के लिए महाराष्ट्र के सासवड़ को सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार मिला। इस श्रेणी में छत्तीसगढ़ का पाटन और महाराष्ट्र का लोनावला दूसरे और तीसरे सबसे स्वच्छ शहर रहे। वाराणसी और प्रयागराज को सबसे स्वच्छ गंगा शहर घोषित किया गया। Bihar में कोसी नदी पर बन रहा देश का सबसे लंबा पुल। Bihar में मधुबनी जिले के भेजा से सुपौल जिले के बकौर के बीच कोसी नदी के ऊपर भारतमाला परियोजना के तहत भारत का सबसे लंबा पुल 10.2 किलोमीटर पैकेज चार कोसी पुल व तीन दशमलव शून्य एक किलोमीटर का पहुंच पथ का निर्माण हो रहा है, जो कि वर्ष 2024 के दिसंबर महीने तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें कि इस पुल के निर्माण होने से सुपौल से मधुबनी की दूरी 30 किलोमीटर तक कम हो जाएगी। वहीं इस परियोजना को पूरा करने में लगने वाली कुल लागत एक हजार एक सौ निन्यानवे दशमलव पाँच आठ करोड़ रुपए है। वहीं इस कार्य को Messrs Gammon engineers and contractors private limited और ट्रांसरेल लाइटिंग प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा संयुक्त रूप से किया जा रहा है और अब तक इस परियोजना का चौवन दशमलव आठ नौ प्रतिशत कार्य पूरा किया जा चुका है। वहीं इन सब के अलावा इस परियोजना के तहत दो अंडरपास, चार पुलिया, एक टोल प्लाजा और छह बस पड़ाव का प्रावधान है। Vande Bharat Sleeper Train को लेकर रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने दी जानकारी। अगले कुछ महीनों में देश में वंदे भारत का स्लीपर वर्जन लोगों के लिए पेश किया जाने वाला है। ऐसे में इस बारे में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि Vande Bharat Sleeper Train को लेकर तेजी से काम किया जा रहा है। बहुत जल्द ही पहला Vande Bharat Sleeper Train पटरी पर दौड़ने वाला है। उन्होंने कहा कि Vande Bharat Sleeper की प्रगति बहुत अच्छी है और मार्च तक आने का इसका जो लक्ष्य है, लगभग हम उस लक्ष्य तक पहुंच गए हैं। मालूम हो कि इस ट्रेन में यात्रियों को काफी कुछ खास मिलने वाला है, जिनमें बेहतर कुशनिंग के साथ अधिक आरामदायक बर्थ, बेहतर डिजाइन वाली सीढ़ी, सेंसर आधारित लाइट, बेहतर परिवेश अनुभव के लिए इंटीरियर में क्रीम, पीले और लकड़ी के रंगों का इस्तेमाल, पट्टियों के माध्यम से फर्श पर बेहतर लाइट, एंटी स्पिल सुविधाओं के साथ वॉश बेसिन, सेंसर आधारित inter communication door, modular pantry, crash योग्य विशेषताएं, दिव्यांगों के लिए विशेष बर्थ और शौचालय, फर्स्ट एसी कार में गर्म पानी से शॉवर और गंधमुक्त शौचालय समेत कई सुविधाएं शामिल हैं। आज Bihar में यहाँ लग रहा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 12 जनवरी को Bihar के sitamarhi के जिला नियोजनालय के तत्वावधान में रोजगार मेला का आयोजन किया जाने वाला है। इस बारे में जिला नियोजन अधिकारी नंद किशोर शाह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस रोजगार मेला में 200 पदों पर बहाली की जाएगी। वहीं इस जॉब कैंप की शुरुआत आज सुबह 11 बजे से होगी। ऐसे में जो भी अभ्यर्थी इस रोजगार मेला में भाग लेना चाहते हैं वह अपने साथ अपना बायोडाटा, शैक्षणिक प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, दो passport size photo, PAN card, bank account व जिला नियोजन कार्यालय के निबंधन की छाया प्रति लेकर नियोजनालय परिसर में निर्धारित किए गए समय के अनुसार उपस्थित होंगे। इस रोजगार मेला में भाग लेने वाले उम्मीदवारों की उम्र 18 वर्ष से अधिक और 35 वर्ष तक होनी चाहिए। वहीं उम्मीदवार को कम से कम मैट्रिक पास होना चाहिए। दूसरे चरण के शिक्षक बहाली को लेकर patna हाईकोर्ट में दायर हुई रीट याचिका। Bihar में Bihar लोक सेवा आयोग की तरफ से राज्य के विद्यालयों में उनहत्तर हजार सात सौ छह पदों पर दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति के लिए ली गई परीक्षा का मामला बीते दिन patna हाईकोर्ट पहुंच चुका है। बता दें कि इस परीक्षा को निरस्त करने के लिए patna हाईकोर्ट में रीट याचिका दायर की गई है। ऐसे में अब जल्द ही इस मामले पर सुनवाई की मांग की गई है। बता दें कि इस मामले को लेकर याचिकाकर्ता मोहम्मद हसन रेजा के द्वारा रीट याचिका दायर करवाई गई है। उनके द्वारा कहा गया है कि इस परीक्षा में अनियमितता बरती गई है और याचिका के जरिए 4 नवंबर 2023 को जारी अधिसूचना संख्या सत्ताईस बटा दो हजार तेईस के संदर्भ में ली गई परीक्षाओं को रद्द करते हेतु परीक्षा को फिर से लेने के लिए आदेश देने का आग्रह किया गया है। परीक्षा में भाषा का पेपर हटाए जाने की वजह से उर्दू बांग्ला भाषा के अभ्यर्थियों के द्वारा patna हाईकोर्ट में याचिका दायर करवाई गई है। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे nalanda संग्रहालय के बारे में। वर्ष 1917 में स्थापित nalanda संग्रहालय भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के सबसे प्रतिष्ठित स्थल संग्रहालयों में से एक है। इसमें nalanda महाविहार के उत्खनन स्थल से पाए जाने वाले पुरावशेष है, जो गुप्ता, मौखरी और पाला शासकों के संरक्षण में ईसाई युग की पांचवी बारहवीं की शताब्दी के दौरान विकसित हुए थे। बाद में nalanda के पड़ोसी गांवों से एकत्र की गई कुछ वस्तुओं और राजगीर से कुछ भी इस संग्रहालय के खजाने में जोड़े गए। वहां डिस्प्ले पर करीब 350 कलाकृतियां रखी गई है, जबकि रिजर्व कलेक्शन में तेरह हजार से ज्यादा रखी हुई है। प्रदर्शन में पत्थर की छवियां और मूर्तियां, पीतल, प्लास्टर, टेराकोटा, शिलालेख, लोहे की वस्तुएं, हाथी दांत और अस्थि वस्तुएं और मिट्टी के बर्तन आदि शामिल है, जो चार दरगाहों और मुख्य हॉल में व्यवस्थित है।
Bihar सरकार के कृषि विभाग में बहाली, इस दिन से दे आवेदन। अगर आप भी सरकारी नौकरी करने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar सरकार के कृषि विभाग में बहुत जल्द ही एक हजार इक्यावन पदों पर बहाली निकलने वाली है, जिसके लिए आवेदन की शुरुआत 15 जनवरी 2024 से होगी। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार इस बहाली प्रक्रिया में भाग लेने के लिए 15 जनवरी से आवेदन कर सकते हैं। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 28 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। मालूम हो कि इस बहाली की जिम्मेदारी विभाग के द्वारा Bihar लोक सेवा आयोग को दी गई है। इस बारे में आयोग के सचिव रवि भूषण के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस बहाली प्रक्रिया को लेकर बीपीएससी की वेबसाइट पर परीक्षा नियमावली जारी कर दी गई है। वहीं इस बहाली के तहत प्रखंड कृषि पदाधिकारी के आठ सौ छियासठ पदों पर बहाली की जाएगी। तो तो वहीं अनुमंडल कृषि पदाधिकारी, उप परियोजना निदेशक, आत्मा सहायक और निदेशक एवं समकक्ष के 155 पद, कृषि अभियंत्रण या सहायक निदेशक के 19 पद और पौधा संरक्षक निदेशक के 11 पदों पर बहाली की जाएगी। सीएम नीतीश ने Bihar डायरी एवं कैलेंडर 2024 का किया लोकार्पण। बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा एक अनई मार्ग स्थित संकल्प में Bihar सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा प्रकाशित Bihar डायरी 2024 एवं कैलेंडर 2024 का लोकार्पण कर राज्य की जनता को समर्पित किया गया। बता दें कि Bihar कैलेंडर 2024 Bihar ने दिखाई राह थीम पर केंद्रित है। इसमें उन योजनाओं को प्रदर्शित किया गया है जिसमें Bihar अग्रणी राज्य रहा है तथा जिसकी सफलता को देखते हुए कई अन्य स्थानों पर इनका अनुसरण किया जा रहा है। मालूम हो कि इस दौरान जल संसाधन सह सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय कुमार झा, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव दीपक कुमार, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ, मुख्यमंत्री के सचिव सह सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के सचिव अनुपम कुमार, मुख्यमंत्री के विशेष कार्य पदाधिकारी गोपाल संघ तथा सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के निदेशक अमित कुमार उपस्थित रहे। राजस्व विभाग ने सभी सीओ की जारी की रैंकिंग। Bihar सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा राज्य के सभी पाँच अंचलों की दिसंबर महीने के प्रदर्शन के आधार पर रैंकिंग जारी की गई है, जिसके तहत इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर बांका जिले के रजौन सीओ हैं। वहीं इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर दावत अंचल, तीसरे नंबर पर बेलहर अंचल, चौथे नंबर पर अमरपुर अंचल और पांचवें नंबर पर पिपरा अंचल के नाम शामिल है। वहीं अगर हम बात करें इस लिस्ट में नीचे से पांच अंचलों के नाम के बारे में, तो इस लिस्ट में सबसे नीचे से पहले स्थान पर राजगीर, दूसरे स्थान पर बीटा, तीसरे स्थान पर बंदरा, चौथे स्थान पर पिपरिया और पांचवें नंबर पर बोधगया शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा काम के आधार पर सीओ की रैंकिंग जारी की जाती है, जिसमें दाखिल खारिज, परिमार्जन अभियान, बसेरा दो, एलपीसी, नापी, अतिक्रमण मुक्त करना और लैंड सेटलमेंट जैसे काम शामिल हैं। वाराणसी और हरिद्वार जैसे सिमरिया में खूबसूरत रिवर फ्रंट। बहुत जल्दी Bihar के लोगों को वाराणसी और हरिद्वार जैसा खूबसूरत रिवर फ्रंट Bihar में भी देखने को मिलने वाला है। बता दें कि आगामी 16 जनवरी 2024 को Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आस्था के प्रमुख केंद्र सिमरिया में रिवर फ्रंट के एक हिस्से का लोकार्पण करने वाले हैं। वहीं लोकार्पण करने के बाद सीएम नीतीश निरीक्षण करते हुए गंगा नदी तट पर पूजा अर्चना भी करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सिमरिया गंगा नदी तट पर एक 15 करोड़ रुपए की लागत से तैयार हो रहे रिवर फ्रंट के तहत सिमरिया धाम के गंगा नदी तट पर निर्माणाधीन 250 मीटर सीधी घाट, धर्मशाला एवं कल्पावास मेला क्षेत्र का लोकार्पण किया जाएगा। इस बारे में जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि वर्तमान में सिमरिया धाम के विकास का काम जल संसाधन विभाग Bihar सरकार की योजना के पहले फेज के तहत पूरा किया जा रहा है। इस काम को वर्ष 2024 के जून महीने तक पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। Bihar के मौसम में फिर होगा बड़ा बदलाव। patna समेत Bihar के अलग अलग जिलों में लगातार मौसम का मिजाज बदल रहा है। एक बार फिर से मौसम में बदलाव देखने को मिला है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले तीन दिनों के दौरान राज्य के न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री की क्रमिक कमी होने का पूर्वानुमान है। उसके अगले दो दिनों के दौरान तापमान में कोई विशेष परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर आशीष कुमार के अनुसार राज्य में पछुआ और उत्तर पछुआ हवाएं चल रही हैं, जिस वजह से लोगों को ठंड का एहसास हो रहा है। आईएमडी Bihar के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज यानी कि 12 जनवरी को राज्य के शेष भागों में सुबह के समय हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है और ग्रीन अलर्ट जारी किया गया है। Bihar के आईपीएस आशीष भारती ने विद्यार्थियों को दिया सौगात। Bihar के चर्चित आईपीएस में से एक आशीष भारती, जिनके द्वारा दुर्दांत अपराधियों को थर्राने और भाकपा माओवादी सेंट्रल कमेटी के प्रमुख लीडरों में शामिल विजय आर्य, प्रमोद मिश्रा जैसे नक्सलियों को पकड़ने का काम किया गया है। उन्होंने विद्यार्थियों के लिए एक नई पहल की शुरुआत की है। दरअसल आईपीएस आशीष भारती के द्वारा बच्चों के लिए निःशुल्क पुस्तकालय खोल दिया गया है, जिसमें वर्तमान में 200 किताबें रखी हुई हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आईपीएस आशीष भारती की जहां भी पोस्टिंग होती है वो वहां के बच्चों के लिए पुलिस पुस्तकालय जरूर खोलते हैं, जिसमें आईएएस, यूपीएससी, बीपीएससी समेत विभिन्न बड़ी प्रतियोगिता परीक्षा की किताबें मौजूद होती हैं। यह वर्तमान में गया एसएसपी पर पोस्टेड है। वहीं इस पर उन्होंने कहा है कि लाइब्रेरी से कोई व्यक्ति अगर किताब ले जाना चाहता है तो ले जा सकता है, लेकिन कुछ दिनों बाद पढ़कर उसे लौटाना होगा। प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेने वाले विद्यार्थियों को इस लाइब्रेरी से काफी लाभ मिलता है। विदेशी शराब के साथ चार तस्कर गिरफ्तार। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए Bihar उत्पाद टीम की ओर से कई कोशिशें की जा रही हैं। ऐसी कोशिश के तहत पुलिस को एक और सफलता मिली है। बता दें कि Bihar के muzaffarpur के सरैया थाना क्षेत्र के तुलसी चौक स्थित श्रीकृष्ण ट्रेडर्स के समीप muzaffarpur पुलिस के द्वारा एसडीपीओ सरैया कुमार चंदन को मिली गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए एक ट्रक से गिट्टी के आड़ में छिपाकर रखी तकरीबन 30 लाख मूल्य की विदेशी शराब बरामद की गई है। बता दें कि बरामद किए गए विदेशी शराब की कुल मात्रा 3024 लीटर है और साथ ही इस दौरान चार तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान अमन कुमार, संतोष यादव, रविंद्र सिंह और दीपक यादव के रूप में की गई है। फिलहाल इन सभी को हिरासत में ले लिया गया है और मामले की जांच पड़ताल की जा रही है।
संजय दत्त ने गया में पिता सुनील दत्त और मां नरगिस का किया पिंडदान। बीते दिन गुरुवार को हिंदी फिल्मों के जाने माने अभिनेता में से एक संजय दत्त अपने विशेष चार्टर्ड विमान से Bihar के गया पहुंचे, जहां उन्होंने गया के विष्णुपद मंदिर में अपने पिता सुनील दत्त और माता नरगिस दत्त की आत्मा की शांति के लिए पिंडदान और तर्पण किया। मालूम हो कि सुनील दत्त का निधन पच्चीस मई दो हज़ार पाँच को हुआ था, तो वहीं नरगिस दत्त का निधन तीन मई उन्नीस सौ इक्यासी को हुआ था। बता दें कि विष्णुपद परिसर स्थित हनुमान मंदिर में पिंडदान की व्यवस्था की गई थी। वहीं कर्मकांड के दौरान संजय दत्त सफेद कुर्ता पायजामा में दिखे। वो दोपहर करीब तीन बजे विष्णुपद मंदिर पहुंचे थे। वहीं करीब ढाई बजे वो अपने चार्टर्ड प्लेन से गया एयरपोर्ट पर उतरे थे, जिसके बाद वो गया एयरपोर्ट से सीधे विष्णुपद मंदिर पहुंचे। इस दौरान गया में सुरक्षा की पूरी व्यवस्था रखी गई थी। सीएम नीतीश को मिला रामलला के प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण। 22 जनवरी को अयोध्या में होने वाले श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर देश के कई बड़े नेताओं समेत कई लोगों को निमंत्रण भेजा जा रहा है। इसी कड़ी में अब इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी निमंत्रण भेज दिया गया है। बता दें कि इस बारे में बीते दिन जेडीयू के दिग्गज नेता केसी त्यागी के द्वारा समाचार एजेंसी पीटीआई से बात करते हुए अपना बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि नीतीश जी को मुख्यमंत्री और पार्टी के अध्यक्ष के नाते निमंत्रण प्राप्त हुआ है। नीतीश जी को अभी इस पर फैसला लेना बाकी है और उनका जो भी फैसला होगा उससे हम आपको अवगत करवाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कांग्रेस की ओर से रामलला के प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने से साफ इनकार कर दिया गया है। ऐसे में अब यह चर्चा तेज हो गई है कि सीएम नीतीश के द्वारा प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने को लेकर क्या फैसला लिया जाएगा। राम मंदिर को लेकर बीजेपी पर जमकर बरसे आरजेडी सांसद मनोज झा। बीते दिन आरजेडी सांसद मनोज झा के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए राम मंदिर को लेकर बीजेपी पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि कितना दुर्भाग्यपूर्ण क्षण होगा कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम के इर्द गिर्द भी आप राजनीति करेंगे। मेरे और मेरे राम के बीच सीधा ताल्लुक है। गांधी मंदिर जाकर राम भक्त नहीं बनते थे, वह अवधारणा अंदर थी, इसलिए हे राम कहते हुए स्वर्ग गए। उन्होंने कहा कि आप कौन है, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। आपने ठेका ले रखा है कि जो आए वो हिंदू। मैं अपनी बात करूं तो मंगलवार को हनुमान मंदिर में बहुत भीड़ होती है तो मैं नहीं जाता हूं, बुधवार को जाता हूं। कोई बाद में जाएगा, कोई पहले जाएगा। मेरे और ईश्वर के बीच में ये जो ठेकेदारी का सिस्टम है विकसित किया है, ये मैं समझता हूं कि कभी हिंदू धर्म का भी स्वभाव नहीं रहा है। सम्राट चौधरी ने कांग्रेस पार्टी को बताया सनातन विरोधी। 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, जिससे कांग्रेस पार्टी की ओर से अपनी दूरी बना ली गई है। ऐसे में बीजेपी की ओर से लगातार कांग्रेस पर हमला बोला जा रहा है। इसी कड़ी में बीते दिन Bihar भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा भी कांग्रेस पर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को वोट बैंक की चिंता सता रही है। पहले तो वह राम सेतु को ही मानने से इनकार कर रहे थे और अब कांग्रेस पार्टी प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में आने से मना कर रहे हैं। इससे साफ है कि कांग्रेस पार्टी का सनातन और हिंदू विरोधी चेहरा उजागर हुआ है। उन्होंने कहा कि प्रभु श्री राम 450 वर्षों के बाद अपने स्थान पर विराजमान हो रहे हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी कह रही है कि हम पूजा करने नहीं जाएंगे। यह सनातन का विरोध और अपमान है। पूरी पार्टी ही हिंदू विरोधी है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। छत्रपति शाहू जी को 1708 में मराठा शासक का ताज पहनाया गया। ब्रिटेन ने पश्चिम बंगाल के बंदेल प्रांत को सत्रह में पुर्तगाल से अपने कब्जे में लिया। उन्होंने इंडियन रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना की और चटगांव विद्रोह का सफल नेतृत्व किया। 1948 में महात्मा गांधी ने अपना अंतिम भाषण दिया और सांप्रदायिक हिंसा के विरुद्ध अनशन में बैठने का फैसला किया। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद 12 जनवरी 1950 में संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश रखा गया। भारत के पूर्व गेंदबाज बापू नाडकर्णी ने उन्नीस में मद्रास में इंग्लैंड के साथ पहले टेस्ट में लगातार 21 ओवर मेडन फेंके। छह गेंदों के ओवर के इतिहास में यह अब तक का रिकॉर्ड है। स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन के मौके पर उन्नीस सौ चौरासी से हर वर्ष देश में इस दिवस को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाने की घोषणा की गई। भारत का 2001 में इंडोनेशिया रूस चीन संधि से इनकार। नैफ नदी पर बांध निर्माण योजना के कारण बांग्लादेश म्यांमार सीमा पर तनाव के साथ सेनाएं तैनात। भारतीय मूल की महिला लिंडा बाबूलाल त्रिनिदाद 2003 में संसद की अध्यक्ष बनी। भारत और चीन ने हाइड्रोकार्बन पर एक महत्वपूर्ण सहमति पत्र पर 2006 में हस्ताक्षर किया। 2007 में आई आमिर खान की फिल्म रंग दे बसंती बाफ्टा के लिए नामांकित हुई। 2009 में प्रसिद्ध संगीतकार ए आर रहमान प्रतिष्ठित गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय बने। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक डॉक्टर जयंत कुमार ने 2009 में दुनिया का सबसे पुराना उल्का पिंड क्रेटर खोजा। भारतीय दार्शनिक स्वामी विवेकानंद का जन्म अठारह को कोलकाता में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे सिम कार्ड ब्लॉक होने के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सिम कार्ड ब्लॉक होने के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि लोगों को बीएसएनएल से दावा करते हुए नोटिस मिले हैं कि telecom regulatory authority of India के द्वारा ग्राहक का केवाईसी निलंबित कर दिया गया है, सिम कार्ड चौबीस घंटे के अंदर ब्लॉक हो जाएंगे। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावे फर्जी है, बीएसएनएल कभी भी ऐसा कोई नोटिस नहीं भेजता, कभी भी अपनी व्यक्तिगत और बैंक जानकारी किसी के साथ साझा न करें। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर अब नहीं दिखेंगे इस तरह के कंटेंट। सोशल मीडिया की दिग्गज कंपनी मेटा ने एक ब्लॉग पोस्ट शेयर कर बच्चों को प्लेटफॉर्म पर सेंसिटिव कंटेंट के एक्सपोजर से बचाने के लिए नए टूल्स की जानकारी दी है। मेटा ने कहा कि अब कंपनी बच्चों को अब सेंसिटिव कंटेंट नहीं दिखाएगी, साथ ही कुछ खास तरह के टर्म्स को बच्चों के लिए रिस्ट्रिक्ट किया जाएगा। ऐसे में यदि कोई बच्चा इस तरह के कंटेंट को मेटा के प्लेटफॉर्म पर सर्च करता है तो कंपनी उसे कंटेंट दिखाने के बदले इस विषय में हेल्प लेने के लिए प्रेरित करेगी। मेटा ने कहा कि सभी बच्चों को company most restrictive content control setting में रखेगी। नए अकाउंट्स पर कंपनी ने ये सेटिंग लागू कर दी है, जबकि पुराने अकाउंट्स को इसके दायरे में लाया जा रहा है। इसके तहत बच्चों को सेल्फ हार्म, ईटिंग डिसऑर्डर समेत दूसरे सेंसिटिव कंटेंट से दूर रखा जाएगा और उन्हें एक्सप्लोर और रील्स में इस तरह का कोई भी कंटेंट नहीं दिखेगा। बता दें कि अपडेट आने वाले हफ्ते से लागू हो जाएंगे और यूजर्स को उनकी उम्र के हिसाब से कंटेंट दिखाया जाएगा।
लोन लेने से पहले इन बातों का जरूर रखें ध्यान। अगर आप भी लोन लेने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि लोन लेने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी है ताकि आपसे कोई चूक ना हो सके। बता दें कि लोन लेने से पहले अपनी वर्तमान वित्तीय स्थिति का मूल्यांकन जरूर करें। यह विश्लेषण आपको यह तय करने में मदद करेगा कि क्या आप अपने बजट पर दबाव डाले बिना ऋण का मासिक भुगतान उठा सकते हैं या नहीं। इसके अलावा आप अपने क्रेडिट पर भी ध्यान दें। वहीं लोन लेते समय मासिक भुगतान यानी ई आपके दायरे में होने चाहिए। इसके साथ ही लोन लेने की स्थिति में हमेशा अपनी लोन की अवधि को छोटा रखें, क्योंकि लोन की अवधि जितनी लंबी होगी उधारकर्ता पर ब्याज का बोझ उतना ही ज्यादा होगा। लोन लेने से पहले उस मामले में सबसे बुरी स्थिति का भी आकलन करें, क्योंकि अचानक अगर लोन लेने वाले व्यक्ति की मौत हो जाती है तो इस तरह की स्थिति में मॉर्गेज लिंक्ड इंश्योरेंस स्कीम जैसी बीमा पॉलिसी आपके भविष्य को सुरक्षित बनाए रख सकती है। वहीं लोन लेने के दौरान किसी भी दस्तावेज पर साइन करने से पहले उसे ध्यान से जरूर पढ़ें। इंडिया गठबंधन की सीट शेयरिंग पर सीएम नीतीश का बयान। बीते कुछ दिनों से इंडिया गठबंधन पर सीट शेयरिंग को लेकर कई नेताओं के द्वारा अपनी अपनी टिप्पणी दी जा रही है। इसी कड़ी में बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार Bihar की राजधानी patna में Bihar परिवहन विभाग के तत्वावधान में Bihar ईवी कॉन्क्लेव में विभिन्न कंपनियों के व्हीकल्स का अवलोकन करने पहुंचे, जहां उन्होंने काफी समय के बाद मीडिया से बातचीत की। वहीं इस बातचीत के क्रम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर अपना बयान भी दिया गया। दरअसल जब मीडिया के द्वारा उनसे पूछा गया कि उनके गठबंधन में सीट शेयरिंग का मामला उलझा हुआ है, तो इस पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि सब समय पर हो जाएगा, चिंता मत करिए, होने ही वाला है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, विश्व हिंदी दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए दस जनवरी, ऑप्शन बी आठ जनवरी, ऑप्शन सी ग्यारह जनवरी, ऑप्शन डी पांच जनवरी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दस जनवरी। अगला सवाल, भारतीय फिनटेक फोनपे ने हाल ही में अपने इंटरनेशनल पेमेंट बिजनेस का सीईओ किसे नियुक्त किया है? Option A Ashneer Grover, option B Ritesh Pai, option C Aman Gupta, option D Ritesh Agarwal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रितेश पई। अगला सवाल, आईआईटी मद्रास का नया कैंपस किस देश में शुरू किया जाएगा? Option A Sri Lanka, option B Japan, option C London, option D America. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए श्रीलंका। अगला सवाल, Bihar में किस दशक में जनसंख्या में कमी अंकित की गई है? ऑप्शन ए 1941 से उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इकसठ, ऑप्शन सी उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ इकतीस, ऑप्शन डी उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ इक्कीस।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 1911 से 1921। अगला सवाल, Bihar के किस जिले में बहुरंगी ग्रेनाइट पाए जाते हैं? Option A Jamui, option B Jehanabad, option C Gaya, option D इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इनमें से सभी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, रंजीत सिंह, अरशद अंसारी, रामनवी मांझी, राजीव कुमार, सदुल्लाह पलवी, गोनर शर्मा, ऋषिकेश शाह, अंशु गुप्ता, राजकिशोर महतो, मोहम्मद सकीर हुसैन, मंटू कुमार, अनवर करीम खान, अतीक खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज के समय में आप फिल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म या सिनेमा हॉल में से किस जगह में देखना पसंद करते हैं और क्यों? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।